नमस्ते बच्चों, Mission Gyan से मैं कीर्ति शर्मा स्वागत करती हूं आप सबका। बच्चों आज हम हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है अपने आनुवांशिकी जेनेटिक्स। देखो बच्चों, अगर आपको मालूम है, आपने देखा हो, क्या हमारी नाक हमारे बिल्कुल मित्र की तरह, हमारे फ्रेंड की तरह है? क्या हमारी आंखें क्या हमारे मित्र की जैसी है? नहीं ना, हम सब में अंतर है। तो ये अंतर क्यों है? हमारे अंदर जो लक्षण आ रहे हैं वो हमारी पैतृक पीढ़ी से आ रहे हैं, हमारे पेरेंट्स से आ रहे हैं। हमारे अंदर लक्षण, हमारी आंखें अपने पापा की तरह, माँ की तरह या परिवार में किसी की तरह होती है ना। तो ये सब क्या है? इस सब का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जाता है उसे ही हम कहते हैं बच्चों जेनेटिक्स। मतलब हमें जेनेटिक रूप में हमारे परिवार वालों से क्या-क्या चीज़ें मिली है, उन सब चीज़ों का अध्ययन विज्ञान की जिस शाखा में किया जा रहा है उसे ही बच्चों हम कह रहे हैं आनुवांशिकी। मतलब परिभाषा क्या हो गई कि विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम, जिसके अंतर्गत सजीवों के लक्षणों की वंशानुगति, आनुवांशिकता और विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है, आनुवांशिकी कहलाती है। आनुवांशिकता का मतलब क्या है? आनुवांशिकता का मतलब ही यही है कि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में आने वाले लक्षणों के बारे में, ठीक है, इसे हम क्या कह रहे हैं? आनुवांशिकी। क्लियर? अब जो जेनेटिक्स जो शब्द है, जेनेटिक्स शब्द, जेनेटिक्स शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया बच्चों? बेटसन ने किया सन 1905 के अंदर। और इस शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा का एक शब्द है जीन, ठीक है, इस शब्द से हुई है। किस शब्द से? जेनेटिक्स की उत्पत्ति हुई है जीन शब्द से, जो कि ग्रीक भाषा से लिया गया है। अब देखो जो आनुवांशिक लक्षण है उनका जनक पीढ़ी से संतति पीढ़ी तक आना ही क्या कहलाता है बच्चों? वंशागति कहलाता है, हेरिडिटी कहलाता है। आनुवांशिकी तो किसे कहेंगे हम कि विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत इस वंशागति का अध्ययन करते हैं हम। और वंशागति किसे कहते हैं कि जो हमारी पैतृक या जनक पीढ़ी है उससे लक्षणों का संतति पीढ़ी तक संचरण या संतति पीढ़ी में आना ही क्या कहलाएगा बच्चों? हेरिडिटी, वंशागति कहलाता है। अब हेरिडिटी शब्द का प्रतिपादन किसने किया? स्पेंसर ने किया सन अठारह सौ तिरसठ में। आगे हम बात करते हैं बच्चों मेंडलवाद, मेंडलिज्म। ये मेंडलिज्म क्या है? तो बच्चों आपको मालूम हो तो मेंडल को हम फादर ऑफ जेनेटिक्स, आनुवांशिकी के पिता कहते हैं। कि मैम इनको आनुवांशिकी के पिता क्यों कहते हैं, ऐसा इन्होंने क्या किया है? तो वो सब चीज़ें हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में आगे कि मेंडल ने ऐसा क्या किया है कि हमने इनको आनुवांशिकी के पिता कहे हैं। तो देखो बच्चों, मेंडल का पूरा नाम है ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है, और इन्हें कहते हैं हम फादर ऑफ जेनेटिक्स, आनुवांशिकी के जनक। इनका जन्म कब हुआ? इनका जन्म हुआ 22 जुलाई 1822 को। ऑस्ट्रिया का एक प्रांत था, उसका छोटा सा गांव है सिलिसियन गांव, उसके अंदर मेंडल का जन्म हुआ। फिर ये क्या किए, फिर इन्होंने दर्शन शास्त्र के अंदर पढ़ाई की।
उसके बाद ये कहाँ चले गए? उनके बाद ऑस्ट्रिया का एक ब्रून शहर था, ब्रून शहर के अंदर एक चर्च था, उस चर्च का इनको क्या बना दे बना दिया गया, उस चर्च का इन्हें पादरी बना दिया गया। अब ये वहां पे गए पादरी बनने के बाद, तो वहां पे एक उद्यान था, एक गार्डन था। उस गार्डन में इन्होंने क्या किया, उस गार्डन के अंदर इन्होंने मटर के पौधे लगा दिए। क्या लगाए? मटर के पौधे। और लगभग सात वर्ष तक उन पौधों के ऊपर इन्होंने संकरण करवाए। अभी संकरण क्या होता है हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। संकरण करवाए, संकरण करवाने के बाद इन्होंने अलग अलग पीढ़ियां प्राप्त की, उन पीढ़ियों का इन्होंने अध्ययन अध्ययन किया। अध्ययन करने से इन्होंने कुछ निष्कर्ष निकाले, एक विश्लेषण किया, ठीक है। और जो निष्कर्ष निकले उनको इन्होंने Brunn society of natural history के सामने एक शोध पत्र के रूप में प्रस्तुत किया, ठीक है। अब मेंडल के द्वारा जो उद्यान मटर है, उद्यान मटर, इसका वैज्ञानिक नाम है बच्चों पाइसम सेटाइवम। क्या नाम है? पाइसम सेटाइवम। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है और आगे भी संभावना है पूछने की, ये हमें याद होना चाहिए। मटर, उद्यान मटर का वैज्ञानिक नाम क्या है बच्चों? पाइसम सेटाइवम। तो मेंडल ने किस पे प्रयोग किए बच्चों? पाइसम सेटाइवम पे। और इन्होंने कुछ नियम बनाए, उन्हें ही हम क्या कहते हैं? आनुवांशिकता के नियम कहते हैं। क्या कहते हैं? लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है। और इन नियमों को ही हमने क्या बोला है? मेंडलवाद बोला। मेंडलवाद क्या है? मेंडल ने आनुवांशिकी के बारे में जो नियम दिए हैं उन नियमों को ही हमने क्या कहा है बच्चों? मेंडलवाद कहा है। अब अठारह सौ चौरासी में 6 जनवरी को क्या हो गई? इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। अब जो मेंडल था वो सफल हुए, ठीक है। तो उनकी सफलता के क्या कारण थे कि हमने उन्हें आनुवांशिकता के पिता ही कह दिया, इतनी बड़ी संज्ञा दी है तो कोई कारण होगा। तो उनकी सफलता के क्या कारण थे? देखो सबसे फर्स्ट कि जो मेंडल है उन्होंने एक समय में एक ही लक्षण की वंशागति का अध्ययन किया, एक साथ सब पे नहीं, उन्होंने एक समय में एक ही लक्षण लिया। जैसे हमने पौधे की लंबाई ले ली, पौधे के पुष्प का रंग ले लिया, ठीक है, कोई भी एक लक्षण लिया और उसी के ऊपर अध्ययन किया, ठीक है। दूसरी बात कि मेंडल ने जितने भी संकरण किए उनका एक सांख्यिकी विश्लेषण किया। सबसे जो खास बात थी वो यही थी, सांख्यिकी विश्लेषण। नेक्स्ट है कि मेंडल ने अपने जितने भी प्रयोग किए उसका उसके लिए पादप का जो चुनाव किया वो एकदम उपयुक्त पादप चुना। अगर वो कोई और पादप चुनते तो हो सकता है वो इतने अच्छे से प्रयोग नहीं कर पाते, तो उन्होंने जो पादप चुना उसका चुनाव एकदम सही था, ठीक है। अब मेंडल ने जो मटर का चुनाव किया कि मैं इसके ऊपर संकरण करूंगा, उन्होंने उद्यान के अंदर मटर लगाए, तो उन्होंने मटर ही क्यों लगाए? वो कुछ और पीपल भी लगा सकते थे, नीम भी लगा सकते थे, ठीक है। उन्होंने मटर लगाया, मटर का पौधा लगाया, पाइसम सटाइवम लगाया, तो कोई कारण होगा।
तो क्या क्या कारण है? सबसे पहला कारण ये है कि जो मटर का पौधा होता है बच्चों, वो एक वर्षीय शाक है। शाक है ये और भी कितना एक वर्षीय है, मतलब एक वर्ष के अंदर इसकी पूरी प्रोसेसिंग, पूरी प्रक्रिया कंप्लीट हो जाती है, पादप बन जाता है, हमें मटर की फलियां प्राप्त हो जाती है। ठीक है, तो एक तो हमें इसमें कम समय लगा और कम समय में हमने अनेक पीढ़ियों का अध्ययन कर लिया। एक वर्षीय शाक है तो सात साल तक अध्ययन किया उन्होंने इस पे, तो सात पीढ़ियों का अध्ययन कर लिया। अगर ये मानव के ऊपर अध्ययन करते या किसी और जीव पे अध्ययन करते तो उन्हें बहुत टाइम लगता ना। तो इन्होंने मटर का चुनाव क्यों किया? क्योंकि ये क्या है, एक वर्षीय शाक है, इसलिए ये कम समय में अधिक पीढ़ियों पर अध्ययन कर सके। नेक्स्ट बात है कि जो मटर का पुष्प है वो द्विलिंगी पुष्प होता है। अब द्विलिंगी पुष्प का मतलब इसके अंदर पुंकेसर और जायांग, नर जननांग और मादा जननांग दोनों एक ही पुष्प में स्थित थे। ठीक है, तो क्या हुआ, उससे क्या फायदा हो रहा है? उससे ये फायदा हो रहा है कि आसानी से हम स्वयं परागण करा सकते हैं और स्वयं परागण कराने से क्या होगा, हमें शुद्ध वंशक्रम मिल सकता है। ठीक है, और हम क्या कर सकते हैं, हम विपुंसन क्रिया के द्वारा आसानी से परपरागण भी करवा सकते हैं। ठीक है, स्वयं परागण हम करवा सकते हैं क्योंकि इसमें द्विलिंगी पुष्प होता है, इसलिए आसानी से हम शुद्ध वंशक्रम प्राप्त कर सकते हैं। और द्विलिंगी पुष्प होने के कारण क्या है, हम इसके अंदर एक तो विपुंसन भी कर सकते हैं। विपुंसन करके हम कृत्रिम पर परागण के द्वारा हमें जैसी पीढ़ी चाहिए हम वो पीढ़ी भी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट फायदा क्या हुआ कि जो मटर के पौधे हैं इसके अंदर विपर्यासी लक्षण पाए जाते हैं। विपर्यासी लक्षण मतलब एकदम अपोजिट, उल्टे। जैसे अगर मटर का एक पौधा लंबा है, अगर एक पौधा लंबा है तो इसका विपर्यासी लक्षण का पौधा आपको बोना पौधा भी मिल जाएगा। बात समझ में आई? तो इसका जस्ट उल्टा लक्षण है। ऐसे लक्षणों को हम कहते हैं बच्चों विपर्यासी लक्षण। क्लियर है? आगे अब देखो, मेंडल ने अपने प्रयोगों के लिए मटर के अंदर सात जोड़ी लक्षणों का चुनाव किया। कितने जोड़ी बच्चों? सात जोड़ी। हमें सातों के सातों का नाम पता होना चाहिए कि मेंडल ने क्या क्या लिए। सबसे फर्स्ट लिया पादप की ऊंचाई, फिर लिए पुष्प की स्थिति, फिर परिपक्व फली की आकृति, फिर अपरिपक्व फली का रंग, पुष्प का रंग, बीज की आकृति और बीज का रंग। ये सात लक्षण मेंडल ने लिए और इन सात लक्षणों पे मेंडल ने अध्ययन किया। ठीक है, अब ये जितने भी लक्षण हैं ये सब विपर्यासी लक्षण हैं, मतलब इनके उल्टे अपोजिट दोनों होते हैं। जैसे हम बात करें पादप की ऊंचाई, तो पादप की ऊंचाई, एक पादप लंबा हो सकता है तो दूसरा बोना हो सकता है ना, तो एक तो हो गया लंबा, एक हो गया बोना। ठीक है, पुष्प की स्थिति, पुष्प की स्थिति का मतलब कक्षीय अग्रस्थ, अभी बताऊंगी इनका मतलब। परिपक्व फली की आकृति के फली फूली हुई है या फिर संकीर्ण मुरझाई हुई सी है, झुर्रीदार है, ठीक है। अपरिपक्व फली का रंग की फली हरी है या पीले रंग की है। पुष्प का रंग के पुष्प बैंगनी रंग का है कि सफेद रंग का है। बीज की आकृति के बीज एकदम गोल है या जिसे आपने देखा होगा ना, एक तो मटर आता है जिस पर चिकना चिकना आता है मटर, एक मटर आता है जिस पर झुर्रियाँ पड़ी होती है, ठीक है, कि जो बीज है वो गोलाकार है कि झुर्रीदार है, और जो बीज का रंग है वो पीला मटर है कि हरा मटर है, ठीक है। तो देखो बताते हैं क्या क्या है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं बच्चों किसकी, बीज के आकृति की। तो देखो आपको एक तो बीज की आकृति दिख रही है गोल और एक आपको दिख रही है इस तरह से झुर्रीदार, ठीक है। दूसरा बीज का रंग कि बीज देखो जो बीज है वो पीले रंग का है या फिर हरे रंग का है, ठीक है। पुष्प का रंग, पुष्प देखो एक तो सफेद है और एक कैसा है बच्चों, बैंगनी है, ठीक है। अब परिपक्व फली की आकृति देखो, ये फली तो एकदम फूली हुई और चिकनी है और ये फली देखो झुर्रीदार है, है ना, तो ये फूली हुई है कि संकीर्ण है, ठीक है। अपरिपक्व फली का रंग की पीला मटर है या फिर हरा मटर है, ठीक है। पुष्प की स्थिति कक्षीय है कि अग्रस्थ है। देखो अग्रस्थ का मतलब जिससे ये एक पुष्प है, इसका जो ऊपरी सिरा है यहाँ पे जाके पुष्प लगे, ठीक है। और कक्षीय का मतलब है ये पुष्प निकला, इधर से एक शाखा निकली, इधर पुष्प निकल गया, इधर से शाखा निकली, इधर पुष्प निकल गया, आगे पेड़ बढ़ा, फिर इधर पुष्प बन गया, इधर पुष्प बन गया, आगे पेड़ बढ़ा, इधर बन गया। जबकि इसमें क्या होता है, इसमें जो पुष्प पौधा होता है उसके शीर्ष भाग पे जाके पुष्प बनता है, तो इसको तो हम कहेंगे कक्षीय, और जो ऊपर जाके बनता है इसको हम क्या कहेंगे बच्चों, अग्रस्थ, ठीक है। फिर है पादप की ऊंचाई कि पादप लंबा है या फिर छोटा है, तो छोटे को हम क्या कहते हैं, बोना। तो ये सात विपर्यासी लक्षण मेंडल ने लिए हैं, ठीक है बच्चों। आगे हम बात करते हैं मेंडलवाद की पुनः खोज। अब बच्चों मेंडलवाद की पुनः खोज, पुनः खोज क्यों, सही है ना कि मेंडल ने जब नियम बता ही दिए तो पुनः खोज क्यों। तो बच्चों जब मेंडल ने नियम दिए थे तब इनके नियमों की सब लोग अवहेलना करते थे, ऐसे बोलते थे ये कोई नियम है क्या, इसकी पालना कोई भी नहीं करते थे। लगभग सैंतीस साल तक इन मेंडल के नियमों को कोई भी नहीं माना। उसके बाद कुछ वैज्ञानिक आए, कौन कौन से, हॉलैंड के एक वैज्ञानिक थे ह्यूगो डी व्रीज, जर्मनी के थे कार्ल कोरेंस और ऑस्ट्रिया के थे इरिक वॉन शेरमेक। तो ह्यूगो डी व्रीज, कार्ल कोरेंस और इरिक वॉन शेरमेक ने क्या किया, जो मेंडल के नियम थे उन नियमों की वापस खोज की। इन्होंने भी क्या किए, इन्होंने भी ऐसे संकरण करवाए और ये भी उन्हीं निष्कर्षों पे पहुंचे जिस निष्कर्ष पर सैंतीस साल लगभग पहले मेंडल पहुंच चुके थे। इसीलिए हम इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें कहते हैं इन तीनों को मेंडलवाद के पुनः खोजकर्ता। बात समझ में आ गई, ठीक है। आगे हम बात करें तो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इसके आगे का चैप्टर, तब तक पढ़ते रहो आप। Thank you.